Welcome students, S K Sangwan Hindi classes में आपका स्वागत है। लेटेस्ट हिंदी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। प्रिय विद्यार्थियों, मैं Sandeep Kumar हिंदी प्राध्यापक आपके सामने आपकी पाठ्य पुस्तक कृतिका भाग एक के प्रथम अध्याय इस जल प्रलय पाठ के प्रश्नोत्तर लेकर प्रस्तुत हूँ। शुरू करते हैं। प्रश्न एक, बाढ़ की खबर सुनकर लोग किस तरह की तैयारी करने लगे? बाढ़ की खबर सुनकर लोग सुरक्षित स्थानों पर जाने लगे। वे अपने घरों में ईंधन, आलू, मोमबत्ती, दियासलाई, सिगरेट, पीने का पानी, कंपोज की गोलियाँ तथा पत्र पत्रिकाएँ एकत्रित करने लगे ताकि बाढ़ के दिनों में उन्हें खाने पीने का कष्ट न हो और वे पत्रिकाएँ पढ़कर अपना समय व्यतीत कर सकें। प्रश्न नंबर दो, बाढ़ की सही जानकारी लेने और बाढ़ का रूप देखने के लिए लेखक क्यों उत्सुक था? उत्तर, लेखक बचपन में बॉय स्काउट तथा स्वयंसेवक था। उसने राजनीतिक कार्यकर्ता तथा रिलीफ वर्कर के रूप में भी काम किया था। अतः जब उसको पता लगा कि पटना के राजभवन, मुख्यमंत्री निवास, राजेंद्र नगर आदि क्षेत्रों में बाढ़ का पानी प्रवेश कर चुका है तो वह बाढ़ का रूप देखने के लिए उत्सुक हो गया। वह यह जानना चाहता था कि बाढ़ का पानी पटना शहर के किन किन क्षेत्रों में भर चुका है। प्रश्न तीन, सबकी जबान पर एक ही जिज्ञासा, पानी कहाँ तक आ गया है? इस कथन से जन समूह की कौन सी भावनाएँ व्यक्त हो रही हैं? सब लोगों की ज़ुबान पर एक ही वाक्य था कि पानी कहाँ तक आ गया है। लोगों के इस कथन से यह पता चलता है कि लोग बाढ़ की विभीषिका से घबराए हुए थे। हर आदमी यह जानना चाहता था कि जहाँ वह रहता है वह क्षेत्र बाढ़ से सुरक्षित है अथवा नहीं। यदि वहाँ बाढ़ के पानी के आने का खतरा हो तो वह सुरक्षा के लिए आवश्यक कदम उठा सके। प्रश्न चार, बार बार पूछा जाता है प्रश्न यह, मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है और क्यों? बाढ़ के उफनते हुए पानी को मृत्यु का तरल दूत कहा गया है। बाढ़ का पानी जिस किसी क्षेत्र में प्रवेश कर रहा था वहाँ पर अपनी गति और तेजी से सब कुछ डुबोता जा रहा था। यही कारण है कि लेखक जब अपने मित्र के साथ रिक्शा में बैठकर बाढ़ देखने जा रहा था तो भीड़ में से एक आदमी ने उसे सावधान किया और कहा कि पानी का करंट बहुत तेज है, आगे जाने में खतरा है। प्रश्न पांच, आपदाओं से निपटने के लिए अपनी तरफ से कुछ सुझाव दीजिए। तो ये आपके अपने सुझाव हो सकते हैं, आप अपनी तरफ से भी अलग से सुझाव दे सकते हैं। देखो, आपदा आने पर हमें बड़ी सावधानी से सुरक्षा के कदम उठाने चाहिए। बाढ़ से बचने के लिए वर्षा ऋतु से पहले ही नगर के नालों की सफाई हो जानी चाहिए। इसके साथ साथ प्लास्टिक तथा पॉलीथीन के लिफाफे नालों तथा सीवरों में नहीं फेंकने चाहिए। नदियों में भी गंदा पानी नहीं डालना चाहिए, अन्यथा नदियों की गहराई घट जाती है, जिससे बाढ़ आने का खतरा बढ़ जाता है। वर्षा ऋतु आरंभ होने से पहले ही अपने घर में काफी मात्रा में खाद्य सामग्री, पीने का पानी, ईंधन तथा आवश्यक दवाइयां भी रख लेनी चाहिए। प्रश्न छह, इह जब दानापुर डूब रहा था तो पटनिया बाबू लोग उलट कर देखने भी नहीं गए। अब बूझो, इस कथन द्वारा लोगों की किस मानसिकता पर चोट की गई है। इस कथन से लेखक लोगों की इस मानसिकता पर चोट करता है कि मुसीबत के समय वे अपनी चिंता तो करते हैं, लेकिन आपदा से ग्रस्त दूसरे लोगों की सहायता नहीं करना चाहते। पटना में जब बाढ़ आई तो सभी पटनावासी चिंताग्रस्त थे और अपनी अपनी सुरक्षा में लगे हुए थे। कुछ मन चले लोग बाढ़ का दृश्य देखकर अपना मन बहला रहे थे, लेकिन जब बिहार के किसी अन्य क्षेत्र में बाढ़ आई थी तो पटना वासियों ने उन लोगों की दयनीय स्थिति के बारे में न तो कोई चिंता की और न ही उन लोगों की सहायता की। प्रश्न सात, खरीद बिक्री बंद हो चुकने पर भी पान की बिक्री अचानक क्यों बढ़ गई थी? ये प्रश्न भी बार बार पूछा जाता है आपकी परीक्षाओं में। जब पटना में बाढ़ का पानी घुसने लगा तो दुकानदारों ने खरीद बिक्री का काम बंद कर दिया। वे दुकान के सामान को सुरक्षित स्थान पर अथवा ऊपर की मंजिल पर पहुंचाने लगे। इसके विपरीत पान वालों की बिक्री बढ़ गई। लोग पान वाले की दुकान पर लगे हुए ट्रांजिस्टर से बाढ़ के समाचार सुन रहे थे और पान चबा रहे थे। इस कारण वहां भीड़ बढ़ी और भीड़ बढ़ने के कारण पान की बिक्री भी बढ़ गई। प्रश्न आठ, जब लेखक को यह एहसास हुआ कि उसके इलाके में भी पानी घुसने की संभावना है तो उसने क्या क्या प्रबंध किए? उत्तर, जनसंपर्क विभाग की घोषणा से लेखक को पता चला कि रात के 12 बजे तक बाढ़ का पानी लोहानीपुर, कंकड़बाग और राजेंद्र नगर में घुस जाएगा। यह घोषणा सुनकर लेखक को यह एहसास हो गया कि उसके क्षेत्र में भी बाढ़ का पानी आ सकता है। तब लेखक ने अपनी पत्नी से पूछा कि घर में गैस की क्या स्थिति है। पत्नी ने उत्तर दिया कि अभी तो काम चल जाएगा। फिर भी लेखक ने घर में खाद्य सामग्री, पीने का पानी, पढ़ने के लिए पत्रिकाएं और आवश्यक दवाई आदि की व्यवस्था कर ली। बाढ़ पीड़ित क्षेत्र में कौन कौन सी बीमारियों के फैलने की आशंका रहती है? बाढ़ पीड़ित क्षेत्र में हैजा, प्लेग, बुखार, दस्त लगने आदि बीमारियों के फैलने की आशंका रहती है। इसके अतिरिक्त बाढ़ के पानी से पैरों की उंगलियां गलने लगती हैं और तलवों में घाव होने का भय बना रहता है, जिसे पका ही घाव कहते हैं। नौजवान के पानी में उतरते ही कुत्ता भी पानी में कूद गया। दोनों ने किन भावनाओं के वशीभूत होकर ऐसा किया? सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में महानंदा नदी में भयंकर बाढ़ आ गई। लेखक बाढ़ से घिरे बापसी थाना के गांव में सहायता के लिए नौका लेकर गया।
उसके साथ एक डॉक्टर भी था। उनको गाँव के बीमार लोगों को नाव पर बिठाकर कैंप में लाना था। एक बीमार नौजवान के साथ उसका कुत्ता भी नौका पर चढ़ गया, लेकिन डॉक्टर ने कुत्ते को साथ ले जाने से मना कर दिया। नौजवान यह कहकर नौका से नीचे उतर गया कि यदि मेरा कुत्ता न गया तो मैं भी नहीं जाऊँगा। इस प्रकार कुत्ता भी उस नौजवान के पीछे पानी में कूद गया। इस घटना से यह पता चलता है कि कि उस नौजवान तथा कुत्ते में एक दूसरे के प्रति असीम स्नेह भावना थी, प्रेम की भावना थी। प्रश्न ग्यारह अच्छा है कुछ भी नहीं, कलम थी वह भी चोरी चली गई। अच्छा है कुछ भी नहीं मेरे पास। मूवी, कैमरा, टेप रिकॉर्डर आदि की तीव्र उत्कंठा होते हुए भी लेखक ने अंत में उपर्युक्त कथन क्यों कहा? लेखक की इच्छा थी कि यदि उसके पास मूवी कैमरा होता तो वह बाढ़ के दृश्य की फ़िल्म बना लेता और टेप रिकॉर्डर से बाढ़ से उत्पन्न ध्वनियों को रिकॉर्ड कर लेता। इनके न होने पर वह बाढ़ पर कुछ लिखना चाहता था, लेकिन जब कुछ ही देर बाद उसने बाढ़ की विभीषिका देखी, गोल पार्क को डूबते हुए देखा, हरियाली को गायब होते देखा, चाय वाले की झोपड़ी को बह जाते हुए देखा और अपने चारों तरफ़ एक जल प्रलय का अनुभव किया तो उसका हृदय चित्कार कर उठा। उसे लगा कि ऐसा करुण दृश्य याद रखने के लिए नहीं हो सकता, क्योंकि इसकी स्मृति उसे भविष्य में भी दुखी करेगी। इसी कारण मूवी कैमरा, टेप रिकॉर्डर आदि की तीव्र उत्कंठा होते हुए भी लेखक ने अंत में उपर्युक्त कथन कहा। आपने भी देखा होगा कि मीडिया द्वारा प्रस्तुत की गई घटनाएँ कई बार समस्याएँ बन जाती हैं। ऐसी किसी घटना का उल्लेख कीजिए। बहुधा ऐसा देखा जाता है कि मीडिया किसी सामान्य घटना अथवा समाचार को ऐसे तोड़ मरोड़ अथवा नमक मिर्च लगाकर अथवा सनसनीखेज या आश्चर्यजनक बनाकर प्रस्तुत करता है कि अमुक घटना या समाचार आमजन के लिए समस्या बन जाती है। हाल ही में एक निजी समाचार चैनल द्वारा हैदराबाद के किसी इलाके में तीन मंजिल बिल्डिंग से कूदकर आत्महत्या करने वाले एक व्यक्ति का समाचार जीवंत प्रसारण के साथ लगातार ढाई घंटे तक दिखाया गया तथा उस आत्महत्या पर देशवासियों की राय मांगी गई। विभिन्न स्थानों से लोगों की विभिन्न राय आ रही थी। उधर बार बार उस दृश्य का प्रसारण लोगों को विचलित भी कर रहा था कि अचानक आसनसोल से एक महिला का फोन आया कि वह भी इस युवक की भांति बहुत दुखी है। जिस प्रकार इस युवक ने आत्महत्या करके अपने तमाम दुखों से छुटकारा पा लिया है, वह भी आत्महत्या करके अपने तमाम दुखों से मुक्त होना चाहती है। समाचार वाचक के पास इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था कि किस प्रकार उनके द्वारा दिखाई गई एक घटना आमजन के लिए आत्महत्या की प्रेरणा के रूप में एक समस्या बन गई। प्रश्न तेरह, अपनी देखी सुनी किसी आपदा का वर्णन कीजिए। या तो आपने देखी हो या सुनी हो, ये प्रश्न आप स्वयं भी कर सकते हैं। कोई आपदा अपने परिवार के बुजुर्ग लोगों से पूछकर जो उन्होंने बताई हो या स्वयं आपने देखी हो, उस आपदा का आप वर्णन कर सकते हैं। हाल ही में मैं अपने परिवार के साथ हिमाचल स्थित नैना देवी के मंदिर में माता के दर्शन हेतु गया था। मैं अपने माता पिता के साथ माता के दर्शन करके वापस नीचे लौट रहा था कि ऊपर मंदिर में भीड़ के अधिक बढ़ जाने के कारण मंदिर की रेलिंग टूट गई। रेलिंग के टूटते ही कुछ लोग पहाड़ से नीचे गिरने लगे। इधर भूस्खलन होने की अफवाह भी फैल गई। लिहाजा लोग तीव्र गति से ऊपर से नीचे की ओर भागने लगे। अचानक मची इस भगदड़ के कारण अनेक लोग, स्त्री, पुरुष, बच्चे एक दूसरे के नीचे कुचलकर कुछ पहाड़ से गिरकर काल कवलित हो गए, अर्थात मृत्यु को प्राप्त हुए, मर गए। मैं और मेरा परिवार बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचा पाया। देखते ही देखते माता का मंदिर मातम का मंदिर बन गया था। जयकारों का स्थान चित्कारों ने ले लिया था। इस प्रकार ये आपके अभ्यास के प्रश्नोत्तर यहीं पूर्ण होते हैं। आपको प्रश्नोत्तर अपनी कॉपी में लिखने हैं, याद करने हैं। धन्यवाद।